हेलो, मैं हूँ रेखा यादव और आप देख रहे हैं Boldsky. खुद को फिट और बॉडी को toned बनाए रखने के लिए आजकल लड़कियों में जिम या फिर योगा का क्रेज काफी बढ़ गया है। वर्कआउट या योगा करने से न केवल शरीर को ही फायदा होता है बल्कि स्किन भी काफी ग्लोइंग बन जाती है। एक अच्छे वर्कआउट सेशन से स्किन में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ जाता है, जिससे फ्री रेडिकल्स डैमेज नहीं होते। जहां योगा और वर्कआउट करने के बेहतरीन फायदे होते हैं, वहीं स्किन को वर्कआउट करते समय बचाना भी काफी जरूरी है, जिससे वो हेल्दी और चमकदार बने रहें। अगर आप हर रोज वर्कआउट करती हैं तो अपने स्किन का खास ख्याल रखें। इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे स्किन केयर टिप्स बताएंगे जो आपके आफ्टर वर्कआउट काफी काम आएंगे, क्योंकि वर्कआउट के बाद निकलने वाला पसीना कहीं ना कहीं आपके स्किन को नुकसान जरूर पहुंचाता है। वर्कआउट के बाद आपके शरीर पर इतना ज़्यादा पसीना हो जाता है, इससे शरीर पर काफ़ी bacteria पनपने लगते हैं। अगर आप इस दौरान अपने चेहरे को छुएंगी तो इन्फेक्शन फैल सकता है, इसलिए आफ्टर वर्कआउट आप अपने चेहरे को बार-बार छूने से बचें। बहुत से लोग ये गलती करते हैं कि वो उसी तौलिए से अपने चेहरे को पोंछते हैं जिससे उन्होंने वर्कआउट के दौरान अपने शरीर के बाकी हिस्से को पोंछा होगा। इससे स्किन पर इन्फेक्शन आसानी से फैल जाता है और मुहासे निकल आते हैं। तौलिए की जगह आप चेहरे को पोंछने के लिए हमेशा वेट वाइप्स का यूज करें। एक भारी भरकम वर्कआउट के बाद कई लोग ठंडे पानी से नहाते हैं, लेकिन अगर आप ठंडे पानी से नहाती हैं तो आपकी स्किन का नेचुरल ऑयल निकल जाएगा। इससे स्किन काफ़ी ड्राई और खुरदुरी हो जाएगी। इसलिए आपको हमेशा गुनगुने पानी से ही नहाना चाहिए और चेहरा भी उसी से धोना चाहिए। स्किन को हमेशा हल्के से पोंछें, जो हर लड़की को फॉलो करनी चाहिए, खास कर कर उन लड़कियों को जो जिम में वर्कआउट करती हैं। पसीना आने पर कभी भी अपने स्किन को तौलिए से तेजी से रगड़ना नहीं चाहिए। इससे स्किन रगड़ खाकर लाल पड़ सकती है और मुहासे निकल आते हैं। भारी भरकम वर्कआउट करने के बाद आपकी स्किन अंदर से बाहर की ओर डिहाइड्रेट हो सकती है, इसलिए स्किन को मेजर हाइड्रेशन देने के लिए ढेर सारा पानी पिएं और चेहरे पर हल्का टोनर जरूर लगाएं। स्किन टोनर यूज करने के बाद आपको चेहरे पर मॉइस्चराइजर लगाना चाहिए। मॉइस्चराइजर हमेशा लाइट होना चाहिए, जिससे आपकी स्किन वर्कआउट के पहले और बाद में भी मुलायम बनी रहे। चेहरे पर मेकअप बिल्कुल भी ना करें। जी हाँ, कई सारी ऐसी लड़कियां होती हैं जो जिम जाते वक्त भी मेकअप कर लेती हैं, लेकिन एक ज़रूरी स्किन केयर टिप्स ये है कि आपको कभी भी मेकअप कर कर वर्कआउट के लिए नहीं जाना चाहिए, भले आप सुबह में ही क्यों ना जा रहे हों या फिर रात में। इसके अलावा आपको वर्कआउट करने के एक घंटे बाद भी मेकअप नहीं लगाना चाहिए। मेकअप लगाने से मुहासे निकल आते हैं। अपनी स्किन को सनस्क्रीन लगाकर बचाइए। मेकअप के जगह आप अपनी स्किन को सनस्क्रीन लगा के बचाइए। अगर आप दिन में वर्कआउट करने जा रही हैं तो सनस्क्रीन जरूर लगाइए, इससे स्किन डैमेज नहीं होगी।
वर्कआउट करने के बाद सबसे पहले चेहरे को अच्छी तरह धोएं, क्योंकि वर्कआउट के दौरान बहुत अधिक पसीना निकलता है। इस पसीने में बहुत सारे bacteria और जर्म्स होते हैं जो आपके त्वचा को बेजान कर देते हैं। तो ये कुछ स्किन केयर टिप्स हैं जो आपको आफ्टर वर्कआउट ज़रूर फॉलो करनी चाहिए। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी ही जानकारी के लिए देखते रहिए Boldsky और हमें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।